और मैं हूं Ankit Avasthi, आप हैं मेरे साथ में एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर पर चर्चा करने के लिए। और खबर यह है कि भारत ने जलवायु के लिए मैंग्रोव गठबंधन में हाल ही में भाग लिया है। आप सभी को मालूम होना चाहिए कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का 27th एडिशन अभी इजिप्ट के अंदर चल रहा है, जिसके अंदर भारत की तरफ से भारत के पर्यावरण मंत्री शामिल हुए और मैंग्रोव के लिए बनाया हुआ एमएसी, इसके अंदर भारत ने अपना योगदान दिया। क्या है ये सारी प्रक्रियाएं बताएंगे, मैंग्रोव क्या है और भारत क्यों इसके अंदर शामिल हुआ, इन तमाम बातों के बारे में आज के सेशन में चर्चा की जाएगी। हमेशा की तरह सेशन की शुरुआत में आपके साथ दो करंट के सवाल साझा किए जाते हैं जो कि वर्तमान में सुर्खियों में है। पहला सवाल है, Syed Mushtaq Ali trophy T twenty final में हिमाचल को हराकर पहला खिताब किसने जीता है? कमेंट बॉक्स में आप जवाब दें, मैं अंत में आपको इसका सही जवाब आपसे साझा करूंगा। दूसरा सवाल है, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस अबुल कलाम आजाद की उसकी जयंती पर किस दिन मनाया जाता है? आप कमेंट बॉक्स में जवाब दे सकते हैं। सेशन के अंत में सही जवाब साझा कर दिया जाएगा। मैंग्रोव एज कार्बन, अब आप यहां पर एक चीज जो देखने वाले हैं कार्बन सिंक, ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे आप जरूर फोकस करें। सिंक का अर्थ होता है जहां पर जाकर के चीजें खत्म कर दी जाती हैं, जैसे बर्तन जब आप साफ करते हैं तो सिंक में करते हैं ताकि गंदगी वहीं से बहा दी जाए। ऐसे ही कार्बन का सिंक, कार्बन का सिंक मतलब जहां पर कार्बन को अवशोषित किया जाता हो। तो मैंग्रोव जो है वो दुनिया भर के लिए कार्बन सिंक की भांति व्यवहार करते हैं और भारत ने ऐसा एक 5 देशों का अलायंस बना है cop27 के अंदर, उसमें भारत ने भागीदारी ली है। कहां पर हुआ था ये? इजिप्ट के अंदर शर्म अल शेख नामक जगह पर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हुई थी, जो कि फ्रेमवर्क ऑफ क्लाइमेट कंट्रोल के लिए है। उस फ्रेमवर्क की cop27 की बैठक में हमने यहां पर पार्टिसिपेट किया और हमने कहा कि mangrove is the best option to fight climate change consequences, India का ऐसा मानना है। मैंग्रोव होते क्या हैं? <clears throat> विशेष प्रकार के पौधे हैं। ये कहां पैदा होते हैं? खारे पानी के बॉर्डर पर पैदा होते हैं। खारा पानी कहाँ होता है? समुद्र में होता है। समुद्र का तलहटी जो है वहां पर जहां नदियां अपना मुहाना बनाती हैं वहां पर ये पौधे पैदा होते हैं। पौधे नहीं, असल में विशाल वृक्ष जैसे संरचनाएं हो जाती हैं। इनकी जो जड़ें हैं वो पानी में रहती हैं, इस कारण से पानी में इन्हें श्वसन के लिए आवश्यक जगह नहीं मिल पाती, इसलिए इनकी जड़ें वापस लौट करके हवा से बाहर की तरफ निकल आती हैं। जिस जगह निकल कर आती हैं वहां से ये वायवीय श्वसन करती हैं। इस प्रकार की जड़ों को एक विशेष प्रकार की जड़ के नाम से जाना जाता है, जिन्हें न्यूमेटाफर्स कहा जाता है, है ना। यानी कि ये जड़ों के अंदर जो बनने वाली जो जगह है इन्हें न्यूमेटाफर्स कहा जाता है। ये खास इसलिए हैं क्योंकि ये सलाइन वाटर में उग पाते हैं। विशेषताओं में अगर शुमार किया जाए तो सबसे बड़ी बात यह है कि चूंकि समुद्र के तल पर हैं, इस वजह से समुद्र के तट से जो अपरदन होने वाला होता है उससे ये सुरक्षा करते हैं। इसके साथ साथ समुद्र की तरफ से आने वाली जो हाई टाइड्स हैं उन्हें रोकते हैं। साथ साथ पर्यावरणीय रूप से एक बहुत ही अच्छा ऐसा माहौल पैदा करते हैं कि इनकी जड़ों के पास बड़ी मात्रा में मछलियां जो समुद्री और जो अपना ये जो स-, अ, पीने लायक जो पानी होता है उसके बीच का जो क्षेत्र बनता है उसके अंदर पूरी तरह से विकसित हो पाती हैं। ठीक है, भूपेंद्र यादव जी आपको यहां पर यूनियन मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट की तरह बोलते हुए दिखाई दिए। मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट इसे नाम दिया गया है, एम ए सी, जैसे मैकबुक होता है ऐसे मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट नाम दिया गया है। ठीक है, कहां पर हुआ तो ये आप देख सकते हैं शर्म अल शेख नामक जो जगह है इजिप्ट के अंदर, इस जगह पर जाकर के यह चीज आयोजित की गई है। ठीक है, यहां पर शर्म अल शेख के अंदर climatechange कॉन्फ्रेंस था, 6 से लेकर 18 तक चल रहा है। इसके अंदर इंडोनेशिया और यूएई ने मिलकर के एक दुनिया के सामने आइडिया रखा कि क्यों ना हम मैंग्रोव का संरक्षण करें जो कि आने वाले समय में दुनिया की हिफाजत के काम आएगा। आप यहां पर यूनाइटेड नेशंस में climatechange की जो बैठक हुई इसको आप यहां पर होते हुए देख सकते हैं। और यहां पर जो बातें हुई उनमें क्या-क्या बातें खास थी वो मैं आपको बता दूं। तो नवंबर 8 के दिन मैक जो है यानी मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट शामिल किया गया। शर्म अल शेख इजिप्ट के अंदर यूनियन मिनिस्टर इसके अंदर पार्टिसिपेट किए। मैंग्रोव्स कुछ इस प्रकार के पौधे होते हैं जो इस प्रकार से दिखाई पड़ते हैं। पानी में चूंकि इनकी जड़ें होती हैं तो जड़ों को श्वसन के लिए जगह नहीं मिल पाती, इसलिए जड़ें लौट करके पानी के ऊपर की तरफ लौट आती हैं और श्वसन करने लगती हैं। ये जानकारी आपको इनके लिए विशिष्ट रूप से पता होनी चाहिए। थोड़ा सा इसके बारे में और तथ्यात्मक जानकारी रख लीजिए। यूएई और इंडोनेशिया ने मिलकर के इस मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट का शुरुआत किया है। अब इस कार्यक्रम को चूंकि इन दो देशों ने शुरू किया है तो स्वाभाविक सा प्रश्न है कि इंडोनेशिया का इसमें मतलब क्या रोल है। तो इंडोनेशिया के बारे में मैं आपको बता दूं कि इंडोनेशिया दुनिया के लगभग 23% मैंग्रोव अपने पास रखता है। 92 प्रकार की ट्रू मैंग्रोव वनस्पति यहां पर पाई जाती हैं। UAE, Indonesia, India, Sri Lanka, Australia, Japan, Spain इस पूरी प्रक्रिया में एक साथ इनिशिएटिव में शामिल हुए हैं, जिनका उद्देश्य है कि लोगों के बीच में मैंग्रोव वनस्पति का संरक्षण कैसे किया जाए, इसकी अवेयरनेस फैलाई जाए। ठीक है, तो ये आपको इंडोनेशिया के बारे में मैंने जानकारी दे दी। cop27 के अंदर भी यूएई ने यह कसम खाई थी कि 100 मिलियन मैंग्रोव प्लांट्स जो है वो 2030 तक लगाए जाएंगे, इसलिए यूएई इंडोनेशिया के साथ यहां पर शामिल हुआ है। दुनिया भर के अंदर अगर हम मैंग्रोव्स की बात करें तो एशिया लगभग 40% दुनिया के मैंग्रोव्स अपने पास रखता है। एशिया शेयर्स 42% वर्ल्ड मैंग्रोव, जिसमें अफ्रीका 21%, नॉर्थ और सेंट्रल अमेरिका 15%, ओशिनिया यानी ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड वाला 12% और साउथ अमेरिका 11% दुनिया के मैंग्रोव्स रखता है। अगर india के अंदर अगर हम बात करें तो दुनिया का लगभग 3% मैंग्रोव्स india में पाया जाता है। हाल ही के समय पर 54 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया india में मैंग्रोव्स का बढ़ा है। भारत में सुंदरबन डेल्टा वेस्ट बंगाल, अंडमान निकोबार और कच्छ का और जामनगर का जो एरिया है वहां पर बड़ी मात्रा में सुंदरवन पाया, मतलब बड़ी मात्रा में मैंग्रोव फॉरेस्ट पाया जाता है। मैप के अंदर अगर सुंदरवन डेल्टा को देखें जहां पर बंगाल टाइगर पाया जाता है, वो इसकी विशेषता के लिए काफी विख्यात है। ठीक है, भारत में हाल ही के समय पर मैंग्रोव फॉरेस्ट को नुकसान दर्ज किया गया है। Sundarban losing dense mangrove cover, हाल ही में ऐसी रिपोर्ट्स में निकलकर जानकारी बाहर आई। Sundarban island shrinking due to climatechange, ये आप खबर देख सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं इकोसिस्टम को मैंग्रोव से क्या फायदा होता है। नंबर वन, यहां से हमें बड़ी मात्रा में लकड़ी, मजबूत लकड़ी प्राप्त होती है। साथ में कोस्टल प्रोटेक्शन होता है क्योंकि सोइल इरोजन को रोकता है। इसकी वजह से लाइवलीहुड यानी जीवन यापन बढ़ता है, लोगों को मैंग्रोव्स की वजह से जीवन की प्राप्ति होती है। वाटर फिल्ट्रेशन का कार्य करता है क्योंकि सलाइन वाटर और जो मड है उसके साथ उसे क्लियर करता है। लगभग तैंतीस हजार से लेकर सत्तावन हजार पर हेक्टेयर यूएस डॉलर ये प्रति वर्ष इसकी वजह से बचता है। मैंग्रोव फॉरेस्ट सुंदरबन डेल्टा देखने के लिए बड़ी मात्रा में टूरिस्ट भी जाते हैं, तो दुनिया भर में मैंग्रोव्स की वजह से टूरिज्म को भी बड़ा मुनाफा होता है। इसके साथ साथ क्लाइमेट के लिए तो रेगुलेशन का ये कार्य करता ही है, क्योंकि आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि जितना एक ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कार्बन अवशोषित करता है उससे लगभग चार गुना अधिक, तीन से लेकर पांच गुना बोलते हैं, तीन से गुना, तीन गुना से पांच गुना अधिक तक कार्बन अवशोषित मैंग्रोव फॉरेस्ट के द्वारा किया जाता है। इसलिए मैंग्रोव वनस्पति दुनिया के लिए काफी खास मानी जाती है। जहां इसकी बात की जाए कि इसको सबसे बड़ा चैलेंज किस बात का है, तो थ्रेट है इसके लिए डिफॉरेस्टेशन का, यानी कि लोग इसको कटा रहे हैं, पॉल्यूशन इंक्रीज होता जा रहा है, क्लाइमेट में परिवर्तन हो रहा है, इस वजह से दुनिया में मैंग्रोव का कवर घट भी रहा है। मैंग्रोव जो है वो चार एक्स गुना अधिक रेट, मतलब रेन फॉरेस्ट की तुलना में, इसलिए मतलब ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो है उनसे ज्यादा इनको मान्यता दी गई है। ठीक है, ये सारी बातें हैं जो कि कोप के अंदर डिस्कशन में निकल करके आई है। ठीक है, तो india ने ग्लोबल फाइनेंशियल टारगेट 2024 तक बढ़ाने की जिद इसके अंदर की है। सेशन के दौरान मैंने आपसे दो सवाल डिस्कस किए थे। पहला सवाल था, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी मुंबई ने हाल ही में हिमाचल को बीटा बीट किया है। इसके साथ साथ ही दूसरी न्यूज थी, नेशनल एजुकेशन डे जो है वो नवंबर 11 को सेलिब्रेट किया जाता है। ये दो सवाल मैंने आपसे सेशन की शुरुआत में पूछे थे। मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका यूज करके आप पा सकते हैं अनअकैडमी पर दस प्रतिशत तक का discount on all type of subscriptions on Unacademy. Thank you so much.